Hello friends, welcome to my channel Friends, आज मैं special gen sweater के लिए एक बहुत ही सुन्दर और बहुत ही आसान डिजाइन लेकर आई हूँ आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है Friends इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको तीन के multiple फंदे लेने होंगे इसमें कोई भी फंदा एक्स्ट्रा नहीं लेना है तीन के multiple देखिए आप इसमें तीन फंदे गिन लिजिए फिर से तीन, फिर से तीन, फिर से तीन इस तरह से करते हुए last तक आपके तीन-तीन ही फंदे होने चाहिए ये डिजैन सीधी साइड से शुरू होता है और सिरफ दो सलाईयों में complete हो जाता है जैन स्वेटर के अतिरिक्त आप इस डिजैन को ladies, cardigan, jacket, girls, toe, fro, कुर्टी, cap, बच्चों के स्वेटर किसी पर भी apply कर सकती हैं लेकिन अगर आप जैन स्वेटर बनाना चाहती हैं तो ये डिजैन जैन स्वेटर पर बहुत ही सुन्दर लगता है तो चलिए देखते हैं कि ये डिजैन कैसे बनाया गया है तो friends, border के बाद जो डिजैन की पहली सलाई मैंने यहां से बनाई वही मैं आपको यहां से बता रही हूँ तो यहां पर मैंने लिये हैं 24 फंदे तीन के multiple करके लिये हैं इसमें कोई भी फंदा extra नहीं है डिजैन की ये पहली सलाई है और सीधी side है तो ध्यान दीजिए पहला फंदा इसका estich है इसे उतारिए या उल्टा बनाईए ये आपकी अपनी मर्जी है मैं हमेशा ही पहले फंदे को उल्टा बुन कर लेती हूँ जिससे ये किनारी मुड़ती नहीं है अब यहां से हमारा ये डिजैन शुरू हो जाएगा तो estich के बाद देखिए एक फंदा उल्टा धागा अपनी तरफ ही रहे और ये देखिए एक और ये दो इन दो फंदे को ऐसे हलका सा लूज कीजिए धागा अपनी तरफ रहे और आगे की साइड से स्लाइड डालके इन दो फंदे का एक फंदा कर देजिए तो देखिए यहां पर जाली से एक फंदा बन गया और एक हमारा ये हो गया दो से हमें चार फंदे बनाने हैं तो दो बन गई हैं अब धागा अपनी तरफ करेंगे और इन दो में फिर से स्लाई डालेंगे और एक बार फिर से हम फंदा बुनेंगे तो ये हमारे यहाँ पर चार फंदे हो गई है और इन दो को ऐसे उतार देंगे तो दो हमारी जाली आ गई है और दो फंदे आ गई है हेस्टीज के बाद हमने ये जो डिजैन बनाया है इसी को बार बार repeat करेंगे तो ध्यान से देखिए धागा अपनी तरफ है एक फंदा उल्टा अब धागा अपनी तरफ रहे और दो फंदे से चार फंदे बनाएंगे तो इन दोनों फंदे को आप थोड़ा सा ऐसे लूज कीजिए धागा अपनी तरफ है आगे की साइड से स्लाई डालेंगे और दो फंदे का हम यहां एक फंदा बना देंगे तो देखिए दो हो गए हैं क्योंकि एक जाली आ गई एक फंदा आ गया फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे आगे की साइड से स्लाई डालेंगे और फिर से इस में से हम एक फंदा बनेंगे तो एक जाली और एक फंदा आ जाएंगे तो टोटल हमारे पास दो से चार हो गई है अब इनको हम उतार देंगे फिर से डिजैन को रिपिट करेंगे धागा अपनी तरफ एक उल्टा अब धागे को हम ऐसे ही रखेंगे इन दो से चार बनाएंगे आगे की साइड से स्लाइड डालेंगे धागा अपनी तरफ है दो का एक कर देंगे तो दो फंदे बन गए फिर धागे को अपनी तरफ लाएंगे दोनों फंदे में आगे से स्लाइड डालेंगे और एक बार फिर से बुनेंगे तो जाली के साथ हमारे यहां चार फंदे बन चुके हैं इन دो को उतार देंगे फिर से धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागे को अपनी तरफ रखेंगे इन दो फंदे में आगे से स्लाइड आ लेंगे और दो का हम एक फंदा बना देंगे तो एक जाली और एक फंदा आ गई हैं धागा अपनी तरफ करेंगे दोनों फंदे में आगे से स्लाइड आ लेंगे और दो का हम यहां एक फंदा फिर से बुन लें आगे से स्लाई डालेंगे धागा अपनी तरफ है और दो का हम एक फंदा बुनेंगे तो ये दो हो गए फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे दोनों फंदे में ऐसे स्लाई डालके हम एक फंदा बना देंगे आपके जितने भी फंदे हूं ऐसे ही डिजैन को बार बार है तो मैंने नो नमबर की सलाई ली हुई है आप अपने हिसाब से देख लीजिए जैसी आपकी उन हो उसी हिसाब से आप इसमें अपनी सलाई लगा लीजिएगा तो ऐसे करते हुए देखिए हमने लाश्ट तक इसको बुना है ये एक उल्टा हो गया धागा अपनी तरफ है दो में से एक फंदा बनाया तो एक जाली और एक फंदा हो गया फिर धागा अपनी तरफ करके और दोरों फंदे में सलाई डालके एक बार बुनेंगे तो एक जाली और एक फंदा फिर से आगए और इनको उतार देंगे ऐसे ही डिजैन को बनाती हुए जाएंगे तो लाश फंदा इसका एश्टीच है इसे उतारिए या उल्टा बनाईए धागे को पीछे करेंगे यहां से हमारा डिजैन शुरू हो जाएगा तो यह एक फंदा हमारा सीधा आजाएगा फिर धागा अपनी तरफ करेंगे यह जो हमने दो से चार फंदे बनाए अब वापस हम दो करें तो देखिए यह एक फंदा और यह एक जाली इन दो का यहां एक फंदा हम ऐसे उल्टा बुन देंगे फिर से एक फंदा और एक जाली इन दो का यहां एक फंदा ऐसे बना देंगे अब देखिए यह हमारा तीन फंदे का डिजैन बना है इसी को बार बार रिपिट करेंगे धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, ये जो दो से चार बनाए, इन से हम अब दो बुनेंगे, तो देखे एक फंदा और एक जाली, इन दो का हम एक बना देंगे, फिर से एक फंदा और एक जाली, इन दो का एक बनाएंगे, फिर से धागे को पीछे ल दो का हम यहां एक फंदा बना देंगे एक फंदा और एक जाले इन दो का एक बना देंगे फिर धागा पीछे एक फंदा हम सीधा बुन देंगे फिर से धागा अपने तरफ एक फंदा और एक जाले देखिए हम दो का एक कर देते हैं दो का एक कर देते हैं तो वापस से हमारे वही दो फंदे हो जाते हैं बस यही दो सलायों का डिजैन है बहुत ही आसान सा डिजैन है न्यू बिगनेर्स भी इसे आसानी से बना सकती है बिल्कुल सबसे आसान डिजैन है ये और जेंट स्वेटर पर ये डिजैन बहुत ही सुन्दर लगता है और बहुत ही जल्दी जल्दी ये डिजैन बनके आता है बस ऐसे ही करना है उल्टी साइड पर एक फंदा ये gap का जो हमने रखा हुआ है वो उल्टी साइड पर स्चीधा हो गया है जो 2 से हमने 4 फंदे बनाए उनके हम वापस 4 से 2 फंदे बना रही है तो देख लीजिए धागा पीछे है, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपने तरफ, यह एक फंदा होता है और एक जाली, इन दो का एक फंदा ऐसे उल्टा बनेंगे, फिर से एक फंदा और एक जाली, इन दो का एक कर देंगे, धागा पीछे और लास्ट का फंदा यह हमारा द देखिए दो ही सलायों में ये डिजैन इस तरह से ओवर हो जाता है बहुत ही सुन्दर सा ये डिजैन है बहुत जल्दी जल्दी बन के आता है और इस तरह से दो दो सलायों को आप बार बार रिपीट करते जाएंगे तो आपका ये बहुत ही प्यारा सा डिजैन बनता चला जा सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जुरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियो के नोटिफकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सके नेक्स्ट पार की स्टार्टिंग बिल्कुल सेम टू सेम आपको करनी होगी एस्टीज के बाद एक उल्टा और इन दो फंदे से आपको वही चार फंदे बनाने हैं वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेर जुरूर कीजिए थेंक्यू